जी हाँ, तो दोस्तों आपने बिल्कुल सही पढ़ा। अब भूतपूर्व सैनिकों को राज्यसभा की सदस्यता के लिए नामांकित करने की मांग की गई है। यह पत्र माननीय श्री रामनाथ कोविंद महामहिम राष्ट्रपति जी को लिखा गया है। इसका विषय आप देख सकते हैं, इसमें लिखा हुआ है पूर्व सैनिकों को राज्यसभा सदस्यता के लिए नामांकित करने हेतु। माननीय महोदय श्री, भारत के राज्यसभा के बंधारण के आर्टिकल 80 में 12 सदस्य आप श्री के द्वारा नामांकित करने का प्रावधान है, जिसके तहत आप श्री के द्वारा समय अनुसार विभिन्न क्षेत्र विज्ञान, साहित्य, कला और समाज सेवा आदि के व्यक्ति विशेष को राज्यसभा सदस्य के लिए नामांकित किया जाता है। इसका उद्देश्य विभिन्न क्षेत्र के जानकार लोगों के द्वारा उस क्षेत्र में उन्नति कराना है। आज तक संरक्षण क्षेत्र से एक भी जवान राज्यसभा सदस्य के लिए नामांकित नहीं हुआ है, जिसने देश हित में हमेशा अपनी जान की परवाह किए बिना सेवा की है। उस जवानों का मनोबल बढ़ाने के लिए एवं संरक्षण क्षेत्र की उन्नति करने के लिए पूर्व सैनिकों को राज्यसभा सदस्य के लिए नामांकित करें, यह आपसे अनुरोध है। साथ ही में निवेदन है कि ऑफिसर रैंक के नीचे के पद में से निवृत्त जवानों को नामांकित किया जाए। ये लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें लिखा हुआ है कि साथ ही में निवेदन है कि ऑफिसर रैंक के नीचे के पद में से निवृत्त जवानों को नामांकित किया जाना चाहिए, क्योंकि जवानों की सर्विस के दौरान बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जिसमें सुधार लाना अति आवश्यक है। अतः आपसे अनुरोध है कि आपके द्वारा पूर्व सैनिकों को राज्यसभा के लिए नामांकित करके जवानों को अच्छी से अच्छी सुविधा के लिए मदद करें, जिससे उस क्षेत्र के साथ साथ जवानों की उन्नति हो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और ये पत्र लिखा गया है माजी सैनिक सेवा फाउंडेशन गुजरात स्टेट की तरफ से। दोस्तों, मैं विशेष तौर पे आपको बता दूं कि माजी सैनिक सेवा फाउंडेशन गुजरात स्टेट बहुत ही ज़्यादा एक्टिव संस्था है भूतपूर्व सैनिकों एवं सैनिकों के लिए, और इनके कर्ता हर्ता एवं मुखिया है माननीय जितेंद्र भाई निमावत जी, जो कि खुद एक सरकारी कर्मचारी होने के बाद भी, उनका सरल जीवन होने के बाद भी सैनिकों की प्रगति और सैनिकों की परेशानियों को दूर करने के काम में लगे हुए हैं। तो ऐसा अदम्य साहस रखने वाले हर एक सैनिक और जो अपनी खुशियों को भूलकर दूसरे जवानों और उनके परिवारों की मदद करने के लिए दौड़ते हैं, ऐसे लोगों को sainikmantra परिवार सैल्यूट करता है। और इन्होंने बिल्कुल सही मांग की है और विशेष तौर पे यह मांग की है कि अधिकारी पद से नीचे के रैंक से रिटायर्ड हुए जवानों को सदस्यता के लिए नामांकित किया जाना चाहिए। इस, इसका तात्पर्य यह है कि एक सैनिक की असली परेशानियों को दूसरा सैनिक ही ठीक से समझ पाता है।
अगर राज्यसभा की सदस्यता में कोई एक माजी सैनिक हो तो वो दूसरे सैनिकों का बहुत अच्छे से भला कर सकता है और भारतीय सैनिकों के परेशानियों को दूर कर सकता है। और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा फैलाइएगा ताकि भारत भर में जितने भी भूतपूर्व सैनिक सेवा फाउंडेशन है, जितने भी माजी सैनिक संगठन है, उन सभी के लिए एक प्रोत्साहन मिले और सभी एक मंच पर आकर सैनिकों की भलाई के लिए, सैनिकों के कल्याण के लिए कुछ आगे कदम बढ़ाए। अब ये विशेष तौर पर ज़रूरी हो गया है कि भूतपूर्व सैनिक और सैनिकों की परेशानियों को दूर करने के लिए भारत भर के पूरे संगठन एकजुट होकर आगे बढ़े और उनकी परेशानियों को दूर करने में मदद करें। और हम सभी का भी ये फ़र्ज़ बनता है कि जहां भी ऐसे विशेष कार्य होते हैं वहां पर अपनी तरफ से जितनी मदद पहुंच पाए उतनी मदद की जाए। तो आप जहां कहीं भी हो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि सभी सैनिक सेवा फाउंडेशन, सभी सैनिक संगठनों तक इस बात को पहुंचाया जा सके और सभी को इस तरह से नए कदम उठाने का एक प्रोत्साहन मिले। इस वीडियो में बस इतना ही। बाकी हंसते रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार, जय हिंद।